हाय फ्रेंड्स, मैं कुंदन कुमार, हमारे चैनल K K Earning Tricks में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए फिर से मैं न्यू एंड फ्रेश video लेकर के आज का फ्रेंड्स, जैसे कि इस video के थंबनेल पर आपने देख लिया फ्रेंड्स कि आज हम लोग बात करने वाले हैं IYDA Payment Bank की मनी ट्रांसफर जो प्रॉब्लम चल रही थी वो सॉल्व हो चुका है फ्रेंड्स। वो वन क्लिक में आप मनी ट्रांसफर कर सकते हैं, उसी के बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, video में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि मनी ट्रांसफर आप कैसे कर पाएंगे वन क्लिक में। फुल प्रोसेस समझेंगे स्टेप बाय स्टेप इस video में। तो चलिए बिना टाइम गए video को स्टार्ट करते हैं। तो video को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल K K Earning Tricks को फर्स्ट टाइम विजिट करें तो हमारे चैनल को लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन घंटे को दबा दें ताकि K K Earning Tricks के हर अपडेट्स की video सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड्स, video में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग IYDA Payment Bank के एप्लीकेशंस को ओपन करते हैं और उसके बाद इसमें लाइव प्रोसेस हम लोग मनी ट्रांसफ़र करके देखने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि अगर आपकी aeps balance, अगर आप aeps से विड्रॉ किए तो aeps balance से आपको पहले आपको इसमें आपको मेन वॉलेट में लाना होगा, तो वॉलेट में लाना होगा। तो देख सकते हैं वॉलेट आपको क्लिक करके यहाँ पर अमाउंट डाल के IMPS करके OTP लेकर के आपको यहाँ पर सबसे पहले ये मेन बैलेंस में आपको बैलेंस को ले आना है, उसके बाद ही आप मनी ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो चलिए मनी ट्रांसफ़र के बारे में, प्रॉब्लम सॉल्व के बारे में जानने से पहले आप लोगों को बता दूं कि अगर आप इसकी आईडी नहीं ली है, अगर आप इसके साथ जुड़ना चाहते हैं IYDA Payment Bank में और काम करना चाहते हैं तो आईडी लेने की दो प्रोसेस है। आईडी लेने के लिए आपको सबसे पहला प्रोसेस है video के डिस्क्रिप्शन में जाना, जहाँ पर एक लिंक मिलेगा जिस लिंक का नाम है K K Earning Tricks dot online, जो हमारी K K Earning Tricks की ऑफिशियल वेबसाइट है। जिस तरह से आप अपने पेटीएम और फ्लिपकार्ट में परचेज करते हैं, सेम तरीके से आप यहाँ से IYDA की Retailer, Distributer, सुपर Distributer जो भी आईडी चाहें बहुत ही आसानी से परचेज कर सकते हैं। परचेज जैसे आप सक्सेसफुली कर लेंगे तो हमारी K K Earning Tricks की टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी और आपकी आईडी सक्सेसफुली आपको बना करके दे देगी। और दूसरी तरीके, अगर आपको वहाँ से परचेज करने में कोई भी परेशानी हो रही है तो video के डिस्क्रिप्शन में दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर से भी बहुत ही आसानी से कॉल और व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट करके आप हमारी आईडी यहाँ से IYDA की आईडी ले सकते हैं। और हमारे वेबसाइट पर काफ़ी सारे आईडी अवेलेबल हैं, वो भी आप ले सकते हैं। तो चलिए आईडी लेने के प्रोसेस को समझ चुके हैं। अब हम लोग फिर से आते हैं IYDA की एप्लीकेशन पे और बात करते हैं मनी ट्रांसफ़र के टॉपिक के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बैंकिंग वाले सर्विस पे जाएंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है डीएमटी का, यानी कि डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र। इस पर हम जैसे आ जाते हैं यहाँ पे और उसके बाद यहाँ पर हमने जो भी मोबाइल नंबर आपको सेंडर मोबाइल नंबर है वो आपको डाल देना है। जैसे आप सेंडर मोबाइल नंबर डाल देंगे तो आपका, अगर आप यहाँ से पहले से ऐड होंगे तो आपको आपका अकाउंट यहाँ पर शो कर जाएगा। अगर ऐड नहीं है तो ऐड बेनिफिशरी पे क्लिक करके आपको यहाँ पर अकाउंट ऐड कर लेना है। तो उसके बाद आप देख सकते हैं हमारे पे यहाँ से दो अकाउंट ऐड है और उसमें मैं एक अकाउंट और ऐड करना चाहता हूँ तो उसे ऐड कर लेता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा पहला वाला जो अकाउंट है उसी पे हम लोग मनी ट्रांसफ़र करते हैं। तो ये देख सकते हैं ट्रांसफ़र पर क्लिक करने के बाद गेट ओटीपी पे क्लिक करके सबसे पहले आपको ओटीपी ले लेना है। उसके बाद यहाँ पर हमने अमाउंट डाल दिया है 120 का, देख सकते हैं ऊपर से ओटीपी आ चुका है। पहले ओटीपी में भी काफ़ी प्रॉब्लम्स हो रहा था फ्रेंड्स, तो ओटीपी भी अब आना स्टार्ट हो चुका है। ये कंपनी काफ़ी ग्रोथ कर चुकी है और इसमें कोई भी प्रॉब्लम्स आप लोग को देखने को नहीं मिलेगा। उसका सेंड नाउ और कंफर्म पे हम लोग क्लिक करेंगे तो please wait, do not refresh this page, इस तरह से लिख करके आप लोग को आ जाएगा। तो हमारा नेटवर्क थोड़ा स्लो है, तो देख सकते हैं फ्रेंड्स इस प्रकार से आप लोग को भी देखने को शो करेगा। तो फ्रेंड्स यही प्रॉब्लम्स की हम लोग बात कर रहे थे कि स्टेटस यहाँ पर दिखाएगा कि आपका इस आर एन नंबर के साथ आपका ट्रांसफ़र हो चुका है, बट यहाँ पर आपको एरर आ जाएगा। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। उसके बाद बैक आ जाने के बाद आपको हिस्ट्री पे आकर के आप लोग को रिपोर्ट पर आकर के, जैसे आप रिपोर्ट पे आएंगे यहाँ पर मनी ट्रांसफ़र पे आप लोग को चल जाना है। रिपोर्ट पे आ जाने के बाद उसके बाद यहाँ रिपोर्ट मनी ट्रांसफ़र पे आकर के देखेंगे तो ये ट्रांसफ़र हमारा सक्सेसफुली हो चुका है और ऊपर से भी आप देख सकते हैं हमारा बैंक से भी मैसेज आ चुका है। तो फ्रेंड्स अगर आपको उस तरह का नोटिफिकेशन आता है तो सबसे पहले जा करके हिस्ट्री में आप लोग को चेक कर लेना है। हिस्ट्री में चेक कर लेना है कि आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली हुआ है या नहीं। नहीं हुआ है तो इसकी स्क्रीनशॉट लेकर के आपको कंपनी में मेल या तो व्हाट्सअप के थ्रू रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के साथ आपको सेंड कर देना है ताकि आपकी बैलेंस जल्द से जल्द रिफंड आपकी वॉलेट में आ जाए। तो फ्रेंड्स मैं आशा करता हूं कि IYDA Payment Bank की ये जो मनी ट्रांसफ़र प्रॉब्लम थी वो आप लोग समझ गए होंगे, सॉल्व हो चुकी है। इस तरह से अगर आप इंटरफेस प्रॉब्लम से फेस करते हैं तो इस तरह से आप सॉल्यूशन ले सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। तो thank you for watching this video friend, मिलते हैं।